To bedigital. दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे kendriya vidyalaya संगठन में सत्र 2022-23 में कक्षा एक में प्रवेश के लिए ऑनलाइन फॉर्म कैसे आप मोबाइल से भर सकते हैं। उसके लिए आपको वेबसाइट पर आ जाना है K V S online admission dot K V S dot G O V dot in. इसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे एक आपको टैब मिलेगा पंजीकरण करने के लिए, यहाँ क्लिक करें, इस पर आपको क्लिक करना होगा। विद्यालय संगठन में कक्षा एक के फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपके सामने बहुत सारा इंस्ट्रक्शन आ जाएगा, आप इसको ध्यान से पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आप लैंग्वेज का, का ऑप्शन भी है, आप तो या तो इंग्लिश या हिंदी में से किसी भी को चूज़ कर सकते हैं। आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शन आएगा, आप बेसिकली जितने भी इंस्ट्रक्शन है उसको आप फुलफिल या अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, या फिर आप वीडियो को कंप्लीट यदि देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से आप इस फॉर्म को मोबाइल से ही फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे पेज को स्क्रॉल करेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको भरना होगा, parent detail, choice of schools, upload document और डिक्लेरेशन करना होगा। उसके बाद एक चेकबॉक्स है, चेकबॉक्स में आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आगे बढ़े वाले ऑप्शन पे आपको टैप करना होगा। हमने एक न्यू रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको अपने बच्चे का नाम फिल करना होगा, इसको आप अंग्रेजी में फिल करेंगे। बच्चे का यदि मिडिल नेम है तो आप फिल करेंगे, यदि ये नहीं है तो आप इसको छोड़ सकते हैं। फिर बच्चे का जो सरनेम है उसको आपको फिल करना होगा, यदि सरनेम नहीं है तो आप इसको छोड़ सकते हैं। फिर आपको बताना होगा क्या आपका बच्चा जो दिव्यांग है, यदि दिव्यांग है तो आपको यस कर देंगे, यदि नहीं है तो आप नॉर्मली नो कर देंगे। फिर बच्चे की डेट ऑफ बर्थ आपको सेलेक्ट करनी होगी। फिर आपको बताना होगा क्या बच्चा kendriya vidyalaya संगठन के कर्मचारी का, का पौत्र है या पौत्री है, तो यदि है तो आप यहाँ से जो भी ऑप्शन है इसको चूज़ कर सकते हैं, जैसे child of working K V S employees, child of retire K V S employees. यदि इसमें से कोई भी ऑप्शन आप, आपके पास है तो आप इसको फिल कर सकते हैं, अदरवाइज आप not applicable यहाँ फिल कर सकते हैं। फिर आपको अपना ईमेल आईडी वैलिड डालना होगा, मोबाइल नंबर 10 अंकों का यहाँ फिल करेंगे। फिर एक कैप्चा कोड होगा, कैप्चा कोड को यहाँ पे फिल करना होगा। उसके बाद रजिस्टर्ड now option पे क्लिक करना होगा। आपके सामने ओटीपी दर्ज करने का ऑप्शन आ जाएगा, आपको यहाँ पे ओटीपी दर्ज करना होगा। फिर एक कैप्चा कोड होगा, कैप्चा कोड को आपको यहाँ फिल करना होगा। यदि आपके सामने ओटीपी का ऑप्शन नहीं आता तो आप रिसेंट ओटीपी का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज आ जाएगा, आपने सफलतापूर्वक पंजीकरण या साइन अप कर लिया है। एक लॉगिन कोड आपके एसएमएस पे भेज दिया जाएगा। चाहे तो इस पेज का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर प्रिंट ऑप्शन का यूज़ करके प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। उसके बाद आपको क्लिक here वाले ऑप्शन पे टैप करना होगा। उसके बाद लॉगिन के लिए आपको लॉगिन कोड जो आपके एसएमएस पे गया होगा वो आपको फुलफिल करना होगा। बच्चे का जन्मतिथि आपको फुलफिल करना होगा। मोबाइल नंबर जो आपने रजिस्टर्ड करते वक्त पुट किया था उसको आपको फुलफिल करना होगा। एक कैप्चा कोड होगा, कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर टैप करना होगा। करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा। यहाँ पर रेड स्टार वाले जितने भी सूचना आपसे मांगी जाएगी उसको भरना आपको अनिवार्य होगा। सबसे पहले आपको यहाँ बेसिक इन्फॉर्मेशन फुलफिल करना होगा, फिर parents detail, choice of school, upload document और डिक्लेरेशन एंड सबमिट वाले ऑप्शन तक आपको फुलफिल करना होगा। बच्चे का नाम, मिडिल नेम और लास्ट नेम, जन्मतिथि और जो बाकी जानकारी आपने इससे पहले भरा था वो आपको यहाँ दिखाई देगा। उसके बाद आपको सबसे पहले अपने बच्चे का जेंडर सेलेक्ट करना होगा। फिर आपको बताना होगा परिवार का आय वर्ग। यदि आप कम आय वर्ग के अंतर्गत नहीं आते हैं तो आपको फर्स्ट जो ऑप्शन है वो चूज़ करना होगा। यदि आप आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग या ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट आपके पास है तो सेकंड ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। यदि आपके पास गरीबी रेखा से नीचे अर्थात बी पी एल जो सर्टिफिकेट होता है उसका आपके पास प्रमाण पत्र है तो आप थर्ड ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको कास्ट चूज़ करना होगा। यहाँ से आप जनरल, ओबीसी, एसटी या एससी जो भी आपकी कास्ट है उसका सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए। जनरल के लिए कोई कास्ट सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं पड़ती है यहाँ पे। उसके बाद रक्त समूह यदि आपको बच्चे का पता है तो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, यदि नहीं पता है तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। फिर आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। या आप आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन ऑप्शन का चूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पे ई डब्ल्यू एस या बी पी एल प्रमाण पत्र का क्रमांक संख्या आपको यहाँ फुलफिल करना होगा, जिसका जो नंबर है आपको सर्टिफिकेट के ऊपर मिल जाएगा। फिर आपको सेकंड ऑप्शन पे ई डब्ल्यू एस या बी पी एल प्रमाण पत्र जारी करने की तारीख, जिस तारीख को आपने आपका जो प्रमाण पत्र जारी हुआ था वो तारीख भी आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। यहाँ पे आपको उसको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद ई डब्ल्यू एस या बी पी एल प्रमाण पत्र जारी करने प्राधिकरण का जो अथॉरिटी का जो नेम है, जैसे एस डी एम या तहसीलदार जिसकी भी मोहर लगी होगी वो आपको यहाँ पे लिखना होगा। ऑप्शन में आपको पेरेंट डिटेल डालना होगा। यहाँ पे सेव एप्लीकेशन का एक ऑप्शन है, इसकी सहायता से आप अपने जो पेज है उसको सेव कर सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ शीर्षक सेलेक्ट करना होगा। मिसेस माता का जो डिटेल है उसमें आप मिसेस सेलेक्ट कर लेंगे, माता का पूरा नाम यहाँ पर टाइप करना होगा। उसके बाद आपको नेशनलिटी इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपसे पूछेगा क्या आप चाहते हैं कि माता का जो आवासीय पता है पिता के आवासीय पता फील्ड में स्वयं ही लिखा जाए। कुल मिला के यहाँ पूछना चाह रहा है कि माता और पिता के यदि एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ यस करना होगा। यदि माता और पिता का जो एड्रेस अलग-अलग है तो आप यहाँ नो कर सकते हैं। फिर आपको कंट्री सेलेक्ट करना होगा, स्टेट सेलेक्ट करना होगा, शहर आपको सेलेक्ट करना होगा। आप अपने गांव का नाम भी यहाँ टाइप कर सकते हैं, घर का पता यहाँ कंप्लीटली आपको लिखना होगा, पिन कोड दर्ज करना होगा। यदि घर घर में टेलीफोन है तो टेलीफोन नंबर यहाँ लिख सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। मोबाइल नंबर टाइप करना होगा, ईमेल एड्रेस आपको टाइप करना होगा। बाद आपसे पूछा जाएगा यदि माता काम करती है तो, या काम करती थी तो कृपया जानकारी भरें। तो यहाँ पे यदि बच्चे की जो माता है वो किसी नौकरी में है तो आपको यहाँ व्यवसाय लिखना होगा और संस्था का नाम भी लिखना होगा। यदि हाउसवाइफ है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। तो पिता का विवरण भरना होगा। सबसे पहले यहाँ शीर्षक या टाइटल चूज़ कर लेंगे, मिस्टर या जो भी आप लगाते हैं। पूरा नाम आपको पिता का यहाँ टाइप करना होगा, राष्ट्रीयता यहाँ सेलेक्ट करना होगा। फिर आपके सामने पूछेगा क्या आप चाहते हैं कि पिता का आवासीय पता माता के आवासीय पता फील्ड में स्वयं लिखा जाए। तो चूंकि हमने ऊपर वाले ऑप्शन में चूज़ किया था कि माता का जो एड्रेस है वही पिता का एड्रेस माना जाए, तो यहाँ पे जो यह है यस और नो ऑप्शन जो है दोनों नहीं दिखाई देंगे। कुल मिलाकर यहाँ दो ऑप्शन है, दोनों ऑप्शन में से आप किसी एक में यस कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पे इनविजिबल दिखाई देगा। फिर आपने जो माता का जो एड्रेस भरा था वही सेम एड्रेस आपको यहाँ पे शो होगा। आपसे पिता के काम के संबंध में जानकारी मांगी जाएगी। यहाँ आप पिता का व्यवसाय दे सकते हैं, जो भी बच्चे का पिता की ऑक्यूपेशन है वो आपको यहाँ टाइप करना होगा। जिस संस्था में बच्चे का जो पिता काम करते हैं वहाँ पे आपको टाइप करना होगा। उसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन में क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने चॉइस ऑफ स्कूल का ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ आप ध्यान रखेंगे कि तीन अलग-अलग केंद्रीय विद्यालयों में से किसी में भी प्राथमिकता के बिना आप आवेदन कर सकते हैं। स्कूल विकल्प को भरने के लिए नीचे के नीचे दिए गए टैब पर क्लिक करें। यदि आप तीन में से कम केंद्रीय विद्यालय में आवेदन करना चाहते हैं तो आप कम से कम एक टैब या दो टैब को छोड़ सकते हैं। हालांकि कम से कम एक विद्यालय का विकल्प भरा जाना अनिवार्य है। तो यहाँ पे सेलेक्ट विद्यालय वन, सेलेक्ट विद्यालय टू और सेलेक्ट विद्यालय थ्री का ऑप्शन है।
आपको अपना स्टेट चुनना होगा, सिलेक्ट विद्यालय वन में, और विद्यालय का नाम यहाँ से आपको चूज़ करना होगा। स्कूल का सिलेक्शन करने के बाद आपको यहाँ संभाग दिखाई देगा, इस प्रायोजिक एजेंसी दिखाई देगी, स्कूल किस श्रेणी का है, रूरल का है या अर्बन का, वो दिखाई देगा। आपको एक व्यू मैप का ऑप्शन भी आपको यहाँ दिखाई देगा। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट जो लाइन है, क्या आपको सेवा प्राथमिकता, प्राथमिकता श्रेणी में भरने मदद चाहिए? तो यदि आपको मदद चाहिए तो आप यस कर देंगे, यदि आपको नहीं चाहिए तो आप नो कर देंगे। यदि आप यस करते हैं तो आपके सामने एक ऑप्शन खुल जाएगा, पिता माता दादा दादी नाना नानी के का एम्प्लॉयर चुने। तो आपको यह टैब मिलेगा, इसमें से जैसे स्टेट एजुकेशन डिपार्टमेंट में दादा पिता या माता में से कोई है तो आप यहाँ चुन सकते हैं। यदि आप प्राइवेट डिपार्टमेंट में काम करते हैं तो ये अगला ऑप्शन चूज कर सकते हैं, private department, private job, business, जो भी आपका रिलेशन, रिलेशन है, काम, काम है, उसके सेक्टर में आप यहाँ से ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे। ध्यान से आप इसको चूज़ करना होगा। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट की स्थिति आपको चूज़ करनी होगी। और जो थर्ड ऑप्शन है चिल्ड्रन ऑफ ट्रांसफरेबल, जो transferable and not transferable state government employees, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने पांच ऑप्शन खुल जाएंगे। सबसे पहला जो ऑप्शन है children of transferable and non transferable central government employee, यदि ये सेंट्रल गवर्नमेंट के ए, ए, आप कर्मचारी है तो आप फर्स्ट ऑप्शन चूज कर लेंगे। दूसरा ऑप्शन है children of transferable and non transferable employee of autonomous bodies, यदि आप किसी पीएसयू या ऑटोनॉमस बॉडी में काम करते हैं तो आपको सेकंड ऑप्शन चूज करना होगा। तीसरा है चिल्ड्रन ऑफ ट्रांसफरेबल और नॉन ट्रांसफरेबल स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय, यदि आप तो थर्ड ऑप्शन चूज करेंगे। चौथा है children of transferable and non transferable employee of autonomous bodies public sector undertaking institute of higher learning state government के यदि आप कर्मचारी है तो चौथा ऑप्शन आपको चूज करना होगा। और पांचवा ऑप्शन है children for any other category including the children of foreign national who are located in India due to their work, यदि आप फॉरेन से संबंधित आपका विदेश से संबंधित कोई काम है तो आप पांचवा ऑप्शन चूज कर सकते हैं। इसको आप ध्यान से पढ़ लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अभिभावक में माता पिता या दादा दादी नाना नानी के प्रोजेक्ट सेक्टर विद्यालय की सेवा प्राथमिकता श्रेणी वन के लिए चुनाव करना होगा। तो यहाँ पे आप मदर या फादर कोई एक ऑप्शन आपको यहाँ पे चूज़ करना होगा। उसके बाद यदि चयनित माता पिता को पिछले सात वर्ष में स्थानांतरण हुआ है, ट्रांसफर हुआ है, तो आप यहाँ यस कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ नो कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसी तरीके से आपको सेकंड स्कूल और जो थर्ड स्कूल है उसका जो डाटा है वो आपको सेम जैसे फर्स्ट स्कूल में आपने फुलफिल किया है उसी तरीके से सेम आपको डाटा भरना होगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आपके सामने अपलोड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आ जाएगा और डॉक्यूमेंट जो है आपको पीडीएफ या जेपीजी फाइल में ही अपलोड कर सकते हैं और जो इसकी साइज़ है मैक्सिमम वो दो सौ छप्पन के भी होनी चाहिए। यहाँ सबसे पहले आपको बच्चे की जन्मतिथि का प्रमाण पत्र आपको अपलोड करना होगा, फिर बच्चे का पासपोर्ट साइज़ आपको अपलोड करना होगा जिसकी साइज़ दो सौ छप्पन के बी से कम होनी चाहिए। यहाँ आपको नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो आपको ध्यान रखना होगा कि जब आपका बच्चे का एडमिशन हो जाएगा तो जिस भी स्कूल के लिए आपने चूज़ किया होगा वहाँ आपको ओरिजिनल रूप से ये प्रमाण पत्र भी लाने होंगे। जैसे आप बच्चे का जन्म तिथि का प्रमाण पत्र आपको ओरिजिनली दिखाना होगा, बच्चे का पासपोर्ट साइज फोटो, निवास प्रमाण पत्र या सक्षम अधिकारी द्वारा दिए गए सेवानिवृत्त या कर्मचारी का सेवा प्रमाण पत्र यदि आप जॉब में हैं तो। ये फाइल को अपलोड कर लेंगे तो यहाँ पे एक अपलोड का ऑप्शन आएगा जिस पे आप टिक करेंगे। टिक करने के बाद आपको यहाँ डन ऑप्शन दिखाई देगा, आपको ओके पे टैप करना होगा और यहाँ पे आपको व्यू ऑप्शन भी दिखाई देगा। आप व्यू पे टिक क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो किस तरीके से या किस तरीके से अपलोड होने के बाद दिखाई दे रहा है।
आपके सामने डिक्लेरेशन का ऑप्शन आ जाएगा, आप इसको ध्यान से रीड आउट कर लेंगे। उसके बाद एक नीचे चेक बॉक्स आएगा, चेक बॉक्स में आप टैग कर देंगे। उसके बाद सेव टू प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ सामने ओके का बटन आ जाएगा, आप इस पर टैप कर देंगे। टैप करने के बाद आप यहाँ से प्रीव्यू ले सकते हैं। प्रीव्यू देख सकते हैं कि आपने जो भी फॉर्म अपने भरा है वो सारी डिटेल आपको यहाँ चेक हो जाएगी। यदि आप पूरी तरीके से कंफर्म है कि जो भी आपने डिटेल इसमें फुलफिल किया है पूरी तरीके से सही है, तो आपको लास्ट में सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करना होगा। तो आपके सामने एक इस तरीके का मैसेज आ जाएगा, are you sure you want to submit this application, क्या आप पूरी तरीके से सहमत है कि आप एप्लीकेशन को सबमिट करना चाहते हैं? यदि आप सहमत है तो आपको यहाँ नीचे यस एंड सबमिट ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा, उसको आपको यहाँ पे दर्ज करना होगा। फिर वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज आ जाएगा, योर एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली, और आप यहाँ, आपको यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ से आप पीडीएफ को निकट भविष्य के लिए डाउनलोड भी कर सकते हैं। यह था आज का वीडियो। इस वीडियो के रिगार्डिंग यदि आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक भी प्रोवाइड हो जाएगा, जहां से भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, जय हिंद।